Hello everyone, आज हम बनाने जा रहे हैं साबूदाने की barfi, जो खाने में बहुत टेस्टी है और आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं साबूदाने की barfi. साबूदाने की barfi बनाने के लिए हम एक कटोरी sabudana लेंगे और उसको एक पैन में ड्राई रोस्ट करने के लिए डाल लेंगे। हमें dry roast low to medium flame पे ही करना है जब तक कि ये क्रिस्पी ना हो जाए। जब क्रिस्पी हो जाए तो इसे हम फ्लेम से उतार के ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब sabudana ठंडा हो जाए तो उसको एक ग्राइंडिंग जार में डाल के साबूदाने का फाइन पाउडर बना लेना है और उसको फिर एक छन्नी से छान लेना है ताकि जो भी मोटे पीसेस रह जाए उसको हम अलग कर सकें। अब हम एक पैन में आधा चम्मच घी डालेंगे और उसमें बारीक कटा हुआ दस से बारह काजू डाल के हल्का सा भून लेंगे। अब उसी पैन में काजू के साथ ही बारीक कटा हुआ दस से बारह बादाम डाल के भून लेंगे और जब इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए तो उसे हम निकाल लेंगे। अब उसी पैन में हम तीन बड़े चम्मच घी डालेंगे और साबूदाने का पाउडर डाल के इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे कलर चेंज होने तक भून लेंगे। जब कलर चेंज हो जाए तो इसमें हमें seven fifty M L full cream दूध डाल देना है। ये दूध मैंने पहले से ही उबाल के और रूम टेम्परेचर पे रख रखा है। दूध डालने के बाद इसको हम हाई फ्लेम पे पकाते रहेंगे। इसको पकने में लगभग बीस मिनट का टाइम लगेगा। जब हमारा barfi का मिक्सचर गाढ़ा हो जाए तो इसमें थ्री फोर्थ कप चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार भी डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा। और इसको अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब चीनी पानी रिलीज़ करेगा तो इसको भी अच्छे से हमें सुखा लेना है। अब इसमें हमें एक चौथाई चम्मच दरदरा कूटा हुआ इलायची डालना है और इसको तब तक पकाना है जब तक कि ये पैन छोड़ने ना लग जाए। बाइंडिंग कंसिस्टेंसी में आ गया है। अब हम इसे गैस के फ्लेम से उतार लेंगे। मैंने यहाँ पे थाली को ग्रीस करके रख लिया है। अब इसमें हम barfi का बैटर निकालेंगे और इसे सेट होने देंगे। और इसको अब हम दो से तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए रूम टेम्परेचर पे ही रखेंगे। तीन घंटे बाद हमारी barfi सेट हो गई है। अब हम इसे काट लेंगे। आप इसको छोटे बड़े साइज़, जिस साइज़ में भी काटना चाहे काट लीजिए और काट के इसको सर्व कीजिए। उम्मीद है आपको मेरी recipe पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.